हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अंशु है और मैं itsumsolutions में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। पिछले लेक्चर में हमने ancient history पार्ट वन पढ़ा था। आज के लेक्चर में हम ancient history पार्ट टू पढ़ेंगे। तो चलिए आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं एक पॉजिटिविटी के साथ। सफलता पाने के लिए हमें सबसे पहले विश्वास करना होगा कि हम कर सकते हैं। पिछले लेक्चर में जो मैंने टॉपिक पढ़ाया था उसके कुछ क्वेश्चंस मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड किए थे। थैंक यू सो मच, आपने उसमें पार्टिसिपेट किया। उस क्विज के टॉप टेन विनर्स का नेम मैं यहाँ अनाउंस कर रही हूँ। So very very congratulations to all of you. चलिए आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं। पिछले लेक्चर में हमने पाषाण काल पढ़ा था। पाषाण काल प्राग्ञ इतिहास काल का ही एक पार्ट है। तो आज के टॉपिक में हम आद्य इतिहास पढ़ेंगे। आद्य इतिहास वह काल जिसके लिखित साक्ष्य तो मौजूद हैं, परंतु अभी तक उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। प्रेप क्लास में गए, याद आया? मतलब हम लिखना जानते हैं लेकिन पढ़ना नहीं जानते। तो आधे इतिहास काल वह काल होता है जिसके लिखित साक्ष्य तो मौजूद हैं, परंतु अभी तक उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। आधे इतिहास में हम विशेष रूप से सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता का अध्ययन करते हैं। दो सभ्यताएं हैं, सिंधु सभ्यता और वैदिक सभ्यता। आपने काफी बार इनका नाम सुना होगा, लेकिन ये किसके पार्ट है? आद्य इतिहास के। तो आइए सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु का जैसे हम लोग लिखते हैं वैसे ही उन लोगों ने उस समय लिखा। तो उन वो वे लोग किस तरीके से लिखते थे उसका मैंने एक डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए। यहाँ पे आपको दाएं से बाएं जाती हुई एक लाइन दिख रही है, देन बाएं से दाएं जाती हुई एक लाइन दिख रही है। मीन्स हम ये कह सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग दाएं से बाएं और बाएं से दाएं दोनों ही तरह से लिखते थे। जब दाएं से बाएं की साइड लिखा जाता है उसे बोलते हैं खरोष्ठी लिपि, और जब बाएं से दाएं की साइड लिखा जाता है उसे बोलते हैं ब्राह्मी लिपि। लेकिन जब दोनों ही तरीकों से लिखा जाता है तो उसे बोलते हैं बुस्टोफेदन। कई किताबों में आपको इसका नाम ब्रुस्टोफेदम या ब्रुस्टोफेदस भी मिलेगा, तो घबराइए नहीं, तीनों ही सही है। इसे हम ब्रुस्टोफेदन, ब्रुस्टोफेदम या ब्रुस्टोफेदस तीनों ही बोलेंगे तो भी सही है।
सिंधु घाटी सभ्यता में टोटल चौंसठ मूल चिन्ह हैं और इसमें लगभग 250 से आपको 400 के आसपास अक्षर मिलेंगे। मोस्टली अक्षर आपको यू आकार के मिलेंगे, चिन्ह मछली के मिलेंगे और जो इसके सर्वाधिक साक्ष्य हैं वो हड़प्पा से मिले हैं। हड़प्पा में भी एक कब्रिस्तान है जिसकी आकृति एच आकार की है। वहाँ पे हमें मुद्राएं मिली है जिनमें सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि अंकित है। तो हम कह सकते हैं कि अधिकतम साक्ष्य हमें कहाँ से मिले हैं? हड़प्पा से। अब एक बात बताइए, आपको कुछ पढ़ने के लिए दे दिया जाए और आपको वो पढ़ना नहीं आए तो आपको क्या दिखेंगे? वो चित्र चित्र जैसे बस दिखेंगे। तो हमारे लिए जब हम पढ़ नहीं सके अभी तक सिंधु घाटी सभ्यता को, हमारे लिए तो वो चित्र ही है। तो हम कह सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी है? चित्रात्मक। भाई उन्होंने जब बनाया होगा या लिखा होगा तो बहुत भाव से बनाए होंगे। तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी है? भावचित्रात्मक। ध्यान से देखो इस अक्षर को, सरप के जैसा नहीं लग रहा, सरप भी ऐसे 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 चलता है। तो कैसी है ये? सर्पिलाकार। और कैसी है? गौमूत्री। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को पूरे विश्व में सबसे पहले पढ़ने का प्रयास किसने किया था? वेटेन महोदय ने। लेकिन अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत में सबसे पहले पढ़ने का प्रयास किसने किया था? नटराज जी ने। लेकिन ये दोनों ही महाशय इसको पढ़ने में क्या हुए? असफल हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात, अब हम बात करते हैं सिंधु सभ्यता के अतीत के बारे में। अभी तक पूरे विश्व में चार सभ्यताएं हैं जो बहुत ही फेमस हैं, मेसोपोटामिया, मिस्र, सिंधु और चीन। और ये जिन नदियों के सहारे स्थित है वो नदियां भी आपको सामने लिखी हुई है। मेसोपोटामिया दजला व फरात, मिस्र नील, सिंधु सिंधु और चीन हांगहो। अब हम इतनी देर से बोल रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, भाई ये नाम रखा किसने है ये भी तो पता चले। तो आइए जानते हैं। नामकरण। सिंधु घाटी सभ्यता हेतु तीन नाम प्रयुक्त किए जाते हैं। सबसे पहला नाम है सिंधु सभ्यता। सिंधु सभ्यता नाम दिया था इनको जॉन मार्शल जी ने। इसको याद करने की एक छोटी सी ट्रिक है। मार्शल जी ने सिंधु घाटी सभ्यता में जान डाल दी, हुआ ना जॉन मार्शल। तो सिंधु सभ्यता नाम किसने दिया था? जॉन मार्शल जी ने। सिंधु घाटी सभ्यता किसे, किसने कहा था इसे? डॉक्टर रफील मुगल जी ने। और हड़प्पा, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले उत्खनन कार्य कहाँ हुआ था? हड़प्पा में। हड़प्पा के कब्रिस्तान जो कि एच आकृति का है, वहां से मोहरें मिली, इसलिए इसको और क्या कहा जाता है? हड़प्पा। अब सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार जानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार हमें मिलता है तीन देशों में, भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। इसका संपूर्ण क्षेत्रफल है।
बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। और आकृति कैसी है उस पूरे क्षेत्रफल की? त्रिभुजाकार। लेकिन अगर मैं वर्तमान की बात करूं तो वर्तमान में सिंधु घाटी सभ्यता का कुल क्षेत्रफल है पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर। और आकृति कैसी हो चुकी है? समचतुर्भुजाकार। अब आप पूछोगे मैम पहले आप बोल रहे थे त्रिभुजाकार, अब आप बोल रही हैं समचतुर्भुजाकार, ऐसा क्यों? तो देखिए ये आंकड़े हैं पुराने। पुराने आंकड़ों के अनुसार जब तक क्षेत्र जो खोदा गया था वो खोदा गया था इतना, और जितना क्षेत्र खोदा गया था उस खोदे हुए क्षेत्र की आकृति थी त्रिभुजाकार। लेकिन अगर मैं वर्तमान की बात करूं तो वर्तमान में टोटल क्षेत्र, टोटल क्षेत्र कितना खोदा जा चुका है? पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर। और जितना क्षेत्र खोदा जा चुका है उसकी आकृति बदलकर कैसी हो चुकी है? समचतुर्भुजाकार। चूंकि देखो एरिया में डिफरेंस है इसलिए आकृति में डिफरेंस हो गया। तो अब आकृति कैसी है? समचतुर्भुजाकार। अब सिंधु घाटी सभ्यता को विस्तार, इसका विस्तार जानने के लिए मैंने एक डायग्राम बनाया है। देखिए ये है उत्तर, ये है पूरब, ये है पश्चिम, ये है दक्षिण। इसका उत्तरी बिंदु है मांडा, जो कि कहाँ पे पड़ता है? जम्मू कश्मीर में। जिला है अखनूर। जम्मू कश्मीर हम सभी लोगों की आंखों का क्या है? नूर है ना। तो मांडा कहाँ पे पड़ता है? अखनूर। नदी है चेनाब। पूर्वी बिंदु की बात करूं, पूर्वी बिंदु है आलमगीरपुर, जिला है मेरठ उत्तर प्रदेश में, और नदी है हिंडन। पश्चिमी बिंदु की बात करूं तो सुतकांगेडोर, जिला है बलूचिस्तान और नदी है दाश्त या दश्त, दोनों ही सही है। दक्षिणतम बिंदु की बात करते हैं तो दक्षिणतम बिंदु है दैमाबाद, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, नदी गोदावरी और सहायक नदी प्रवरा। एक्चुअली इसकी जो दक्षिण बिंदु है इसकी नदी है प्रवरा, लेकिन चूंकि प्रवरा सहायक नदी है गोदावरी की, तो कभी-कभी exam में गोदावरी नदी भी दे दिया जाता है। तो अगर हमें गोदावरी नदी आए तो वो भी सही है, प्रवरा आए तो वो भी सही है। लेकिन अगर गोदावरी और प्रवरा दोनों आए तो हमें किस पर टिक करना है? प्रवरा पे, क्योंकि मुख्य नदी तो कौन सी है? प्रवरा। आगे बढ़ते हैं। अब हम इसका नाम और इसके पुरास्थल, मतलब कुछ देश और वहाँ पे कौन-कौन से स्थल खोजे गए, या सॉरी वहाँ पे कौन-कौन से स्थल खोदे गए उसके बारे में जानते हैं। छोटी-छोटी स्टोरियों के माध्यम से याद करें, चलिए कोशिश करते हैं। सबसे पहले क्षेत्र की बात करते हैं अफगान। चलिए छोटी सी स्टोरी सुनाते हैं आपको। एक मुशोजी थे। मुशोजी को इंडिया में सब लोग बहुत परेशान करते थे, बहुत ज़्यादा परेशान करते थे। इतने परेशान हो गए ना मुशोजी कि कहाँ पे चले गए? अफगान चले गए। इंडिया से भाग के अफगान भाग गए वो। तो मुशोजी अफगान गए, मुँह से मुंडीगांग, शो से शोर्तगोई। और ध्यान रहे अफगान पूरा उत्तरतम बिंदु है। उत्तरतम बिंदु कैसे है ये आगे मैं आपको डायग्राम के थ्रू बताऊंगी। दूसरा क्षेत्र आता है बलूचिस्तान।
अब मुशोजी कुछ दिन अफगान में रहे, घूमे फिरे, उनका मन भर गया। मन भर गया तो वो कहाँ पे चले गए? बलूचिस्तान। बलूचिस्तान में क्या हुआ, जब वो सुबह सुबह सोकर उठे तो वो पेप, अपन जब सुबह सुबह सोकर उठते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं? कुल्ला करते हैं। तो वो भी कुल्ला करना चाहते थे तो उन्होंने पेप्सोडेंट मांगा, वहाँ पे मिला नहीं। वहाँ के लोगों ने कहा हम तो डाबर से कुल्ला करते हैं। तो मुशोजी ने भी किससे कुल्ला किया? डाबर से। तो जब उन्होंने पहली बार डाबर से कुल्ला किया तो वो क्या बोलते हैं? मेरा सुबह का कुल्ला बलूचिस्तान डाबर से। तो बलूचिस्तान में क्या हुआ? मेरा सुबह का कुल्ला बलूचिस्तान डाबर से। मे से मेहरगढ़, रा से राना घुड़ई, सुबह से सुतकांगे डोर, का से क्वेटा घाटी, कुल्ला कुल्ली एक जगह है बलूचिस्तान में, डाबर से डाबरकोट। अब वहाँ पे भी मन भर गया भाई मुशोजी का। तो मुशोजी कहाँ पे गए फिर? सिंध पाकिस्तान में। अब सिंध पाकिस्तान में गए, मोस्टली पाकिस्तान में मोमडन्स लोग रहते हैं। तो उन्होंने देखा एक अली था, लेकिन वो ये देख के बहुत हैरान हो गए कि वहाँ पे एक मोहन नाम का आदमी भी रहता था। अब उस समय जब वो गए थे सिंध में, बहुत ठंड लग रही थी, बहुत ठंड पड़ रही थी वहाँ पे, उन्हें भी बहुत ठंड लग रही थी। तो उन्होंने अली मोहन को क्या बोला? अली मोहन आ, मतलब इधर आओ, अली मोहन आ, कोट पहनकर चहू दड़ो जा। तो अली से अली मुराद, मोहन से मोहन जोदड़ो, आ से आमरी, कोट से कोट दीजी, चहू दड़ो से चहू दड़ो। फोर्थ प्लेस हमारा आता है पंजाब पाकिस्तान। अब मुशोजू की कहानी से तो आप बहुत ज़्यादा बोर हो गए होंगे, कुछ और कहानी सुनाते हैं आपको। एक रहमान था, रहमान गया पाकिस्तान में। पाकिस्तान में मोस्टली मोमडन्स लोग रहते हैं। तो वहाँ पे उसने बोल दिया राम रहीम एक है। सब लोगों को गुस्सा आ गया, सब लोगों ने उन्हें मारना शुरू कर दिया। कैसे बोल सकते हो तुम राम रहीम एक है, हमारा रहीम अच्छा है, ऐसी ऐसी बातें। अब वो मन में सोचने लगा, मैंने तो बिल्कुल सच कहा था, ये लोग ऐवे ही मुझे मार रहे हैं। अब वो अगर सबके सामने हंसता तो सब लोग उसे और मारते। तो वो क्या हुआ, वहाँ पे तो हंसा नहीं, हड़प्पा जाकर हंसा। तो क्या बोलोगे, रहमान को जलील करा तो उसने हड़प्पा जाकर स्माइल करी। कहाँ गया स्माइल करने के लिए? हड़प्पा। रहमान से रहमान ढेरी, जलील से जलीलपुर, हड़प्पा से हड़प्पा, स्माइल से डेरा इस्माइल खान। आगे बढ़ते हैं। अब रहमान जी की पिटाई तो हो गई, अब वो कहाँ गए? पंजाब भारत में उनके बड़े भैया रहते थे। बड़े भैया को जाके बोलते हैं, भैया भैया मेरे को उन लोगों ने मिलके बहुत मारा। अब छोटे भाई को मारा तो बड़े भाई को सुन के गुस्सा तो आएगा ही, तो उसको सुन के बहुत गुस्सा आया, बहुत रोष आया। और पंजाबियों को जब गुस्सा आता है तो वो क्या बोलते हैं, जब लड़ाई करने के लिए जाते हैं, चक दे फट्टे। तो पंजाब में जब पंजाब भारत में बड़े भैया ने क्या बोला, पहले तो रोष आया, उसके बाद उन्होंने बोला चक दे फट्टे और आ जाओ बाड़े में लड़ने के लिए। रो से रोपड़, स से संघोल, चक से चक एटी, बाड़े से बाड़ा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं हरियाणा की। अब वो तीन भाई थे। सबसे बड़ा वाला जो भाई था वो बहुत खुश हुआ, मेरे दोनों भाई लड़ रहे हैं, उनकी पिटाई हो रही है। इतना खुश हुआ कि उसने घर में मीठी राब बनाई। हरियाणा में भाई रहता था, उसका नाम था कुणाल। दोनों भाइयों की पिटाई देख के उसने घर में क्या बनाई? मीठी राब। इतना खुश हुआ। तो हरियाणा में कुणाल ने क्या बनाई? मीठी राब बनाई। कुणाल से कुणाल, मीठी से मित्ताथल, राब से राखगढ़ी, रा से राखगढ़ी, ब से बनावली। नेक्स्ट हमारा जो स्टेट है वो है राजस्थान। अब राजस्थान में लोग भगवान श्री कृष्ण को बहुत मानते हैं। बांका बोलते हैं ना भगवान श्री कृष्ण को, तो लोग किसकी पूजा करते हैं? बांके की। लोग बांका, बा से बालाथल, का से कालीबंगा। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश। अब नेक्स्ट स्टोरी सुनाने की कोशिश करती हूँ आपको। एक फैमिली थी, उसमें वाइफ और हस्बैंड की लड़ाई हो जाती है। वाइफ गुस्सा होके अपने पीहर चली जाती है। हस्बैंड बहुत मना के लाता है पर वो नहीं आती। तो ससुर जी बोलते हैं, तुझसे नहीं मानने वाली, मैं जाता हूँ। वो उत्तर प्रदेश जाते हैं और अपनी बहू को क्या बोलते हैं? आ बहू घर चल। बहू खुश हो जाती है और आ जाती है। आ से आलमगीरपुर, ब से बड़ा गांव, हु से हुल्लास। गुजरात की एक छोटी सी ट्रिक है, लो धोला रंग से रंग लो देशभक्त सु प्रभाव। लो से लोथल, धो से धोलावीरा, रंग से रंगपुर, रो से रोजड़ी, देश से देशलपुर, भक्त से भगलराव, सु से सुरकोटड़ा, प्रभाव से प्रभासपतन। अब हमने इतने सारे स्थल देखे तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि सबसे ज़्यादा जो स्थल है वो हमें कहाँ मिले? गुजरात में। अब हमने इतना सब कुछ पढ़ा है तो हम काल भी देख लेते हैं। मार्शल के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का काल कब से कब तक है? 3250 से 2750 ईसा पूर्व। लेकिन कार्बन रेडियो पद्धति सी चौदह के अनुसार 2350 से 1750 ईसा पूर्व या 2300 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व, दोनों ही सही है, क्योंकि अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक्स उठा के देखेंगे तो आपको दोनों ही मिलेंगे। और इन इस पद्धति का समर्थन किसने किया है? डॉक्टर रोमिला थापर और डीपी अग्रवाल जी ने। और ये वाला जो मत है वो सर्वाधिक मान्य बताया जाता है। अब मैंने आपको कहा था ना अफगानिस्तान उत्तरतम बिंदु है, तो चलिए मैं आपको डायग्राम के जरिए एक बार बताने की कोशिश करती हूँ। देखिए, उत्तर और उत्तरतम, कल हमने पढ़ा था ना प्राचीन और प्राचीनतम। प्राचीनतम मतलब प्राचीन से भी पुराना, उत्तरतम मतलब उत्तर से भी उत्तर। तो देखिए जम्मू कश्मीर क्या है? जम्मू कश्मीर ये रहा, और जम्मू कश्मीर के भी ऊपर क्या है? अफगानिस्तान। तो हुआ ना उत्तर से भी उत्तर, मतलब अफगानिस्तान कैसा बिंदु आएगा? उत्तरतम बिंदु। I hope आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा।
आज के टॉपिक की पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आज के टॉपिक के क्वेश्चंस आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगे। तो पीडीएफ भी डाउनलोड कीजिएगा और क्विज भी देखिएगा। और अगर चैनल पसंद आए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न मत भूलिएगा। Thank you so much.